नमस्कार, मैं सीमा पंत आपका ऑनलाइन क्लास में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको आपकी पाठ्य पुस्तक व्याकरण कुसुम का पाठ दो वर्ण विचार पढ़ाऊँगी। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। वर्णमाला वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णों के प्रकार, वर्ण दो प्रकार के होते हैं, पहला स्वर और दूसरा व्यंजन। हिंदी वर्णमाला में ग्यारह स्वर होते हैं। इनके उच्चारण में हवा सीधी मुँह से बाहर निकल जाती है। ये निम्न प्रकार हैं। अ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, ऐ, ओ, औ। व्यंजन। हिंदी वर्णमाला में भी अंग्रेज़ी वर्णमाला की तरह स्वर और व्यंजन दोनों होते हैं। हिंदी वर्णमाला के व्यंजन इस प्रकार से हैं। क, ख, ग, घ, ग, च, छ, ज, झ, य, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह। कुछ अन्य व्यंजन भी होते हैं जैसे क्ष, त्र, ज्ञ और श्र। व्यंजन के प्रकार। व्यंजन चार प्रकार के होते हैं। स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, संयुक्त व्यंजन। स्पर्श व्यंजन किन्हें कहते हैं? जिन व्यंजनों को बोलते समय जीभ मुख के किसी भाग को स्पर्श करती है या छूती है, उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। क से म तक के वर्ण स्पर्श व्यंजन है। अंतस्थ व्यंजन जिन व्यंजनों का उच्चारण स्वर और व्यंजन के बीच का सा होता है, उन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। इनका उच्चारण करते समय जीभ मुख के किसी अंग को स्पर्श नहीं करती। ये व्यंजन हैं य, र, ल तथा व। ऊष्म व्यंजन कुछ व्यंजनों को बोलते समय वायु रगड़ खाती हुई मुख से बाहर निकलती है तो इससे ऊष्मा पैदा होती है। इसीलिए इन व्यंजनों को ऊष्म व्यंजन कहते हैं। श श, स तथा ह ऊष्म व्यंजन है। संयुक्त व्यंजन दो भिन्न व्यंजनों के संयोग से बनने के कारण ये संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। संयुक्त व्यंजन चार होते हैं। क्ष, ज्ञ, श, त्र। प्रत्येक स्वर की मात्रा होती है तथा मात्राएँ व्यंजनों पर लगाई जाती हैं। सभी व्यंजनों में अ सदैव जुड़ा रहता है। इसी के साथ आपका पाठ वर्ण विचार संपन्न हुआ। धन्यवाद।